नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में TGT Science का 2021 में जो पेपर हुआ था वो लेके आए हैं। इससे पहले 18 का, 19 का और 20 का लेके आ चुके हैं। वो वीडियो आपको पसंद आए हैं इसलिए ये वीडियो और आपके लिए लेके आए हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा। और इसके साथ साथ पैरेलल में हमने जो टॉपिक वाइज है वो सीरीज शुरू कर रखी है, अगर नहीं देखी तो वो देख लीजिए। सन्धि के ऊपर भी जो हिंदी है उसके ऊपर भी वीडियो बनाया है हमने, और करंट अफेयर वगैरह की वीडियो बना रखी है, वो नहीं देखी तो वो देख लीजिए आप, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आज का जो पहला क्वेश्चन है 2021 में जो पूछा गया था, mode of respiration in Mollusca. Mollusca में रेस्पिरेशन कितने, कौन से कौन से तरीके से होता है, तो बता दें कि तीन तरीके से मोलस्का में होता है। एक तो आपका ब्रोंचियल होता है जिसको हम टेनिडियल भी बोलते हैं, और एक पल्मोनरी होता है, और तीसरा होता है क्यूटेनियस जो कि सिंपलेस्ट होता है। ब्रोंचियल जो टेनिडियल बोल सकते हैं, इसमें जो कोम्ब लाइक गिल्स होते हैं जिसको हम टेनिडिया बोलते हैं, ठीक है। तो ये लिविंग जो वाटर होता है उसमें गिल्स के थ्रू है जो ब्रीदिंग करते हैं तो मोलस्का में ये तीन तरह का होगा। तो इसमें जो ऑप्शन है दो हैं, बी और सी, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर आ जाएगा हमारा। आगे हमारा question, a student studies that soap soap molecule है उसका एंड कैसा है, वो आयनिक एंड है, और जो है अदर एंड है वो है कार्बन चेन का। और आपको बता दें जो इसका हाइड्रोफिलिक एंड होता है, hydrophilic head sorry hydrophilic head होता है जो इंटरेक्ट करता है एच टू ओ के साथ, और वो आयनिक होता है, आयनिक किसके साथ इंटरेक्ट करता है, एच टू ओ के साथ। और जो कार्बन चेन होती है वो हाइड्रोफोबिक टेल होती है, जिसके साथ अटैच करती है वो ऑयल के साथ है इंटरेक्ट करती है वो, ठीक है। तो इसमें जो आंसर आ जाएगा हमारा, जो कार्बन चेन होगी, कार्बन चेन एंड होगा जो, वो सोप है इंटरेक्ट करेगा ऑयल के साथ। हाइड्रोफिलिक हेड होता है, हाइड्रोफोबिक टेल होती है। आगे क्वेश्चन है, Rutherford alpha particle scattering experiment shows that alpha, Rutherford का जो अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग जो है प्रयोग है वो क्या दर्शाता है। दो इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं, the mass and the positive charge of the atom is concentrated in the nucleus, परमाणु का जो द्रव्यमान है वो नाभिक का जो उसका न्यूक्लियस है उसमें जो है विद्यमान रहता है। और दूसरा है परमाणु का जो लगभग आधा भाग है वो स्पेस है वो एटम का है वो खाली है। तो ये दो चीज़ें दर्शाता है इनमें से, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, ऑप्शन नंबर दो में है, 93 का ऑप्शन नंबर दो। आगे हमारा 3.42 gram of sucrose is dissolved in 18 gram of water in a beaker, the number of the oxygen atom in a solution. तो सुक्रोज का जो फॉर्मूला रहेगा जो C twelve H twenty two O eleven है, तो इसका मोलर मास निकालेंगे हम। तो मोलर मास जो कार्बन में 12 हो जाएंगे, हाइड्रोजन जो हम निकालेंगे सी ट्वेल्व तो बारह गुणा में बारह, हाइड्रोजन बाईस गुणा में एक, और ऑक्सीजन आपका है जो सोलह गुणा में ग्यारह, इनको जोड़ देंगे सारे तो कितना आ जाएगा इसका, इसका तीन सौ बयालीस आ जाएगा, ठीक है।
और अभी हमारे पास जो दिए गए हैं, कितना दिया गया है सुक्रोज, 3.42 दिया गया है, तो इसमें कितना होगा इसमें, तो वो निकालेंगे हम। तो 3 पॉइंट जो मोलर मास है सुक्रोज का 3.42 अपॉन में थ्री तीन सौ बयालीस आ जाएगा, जो कि 0.01 मोल आ जाएगा, ठीक है। इसमें जो सॉल्यूशन है इसमें, तो हमारा जो इसमें वन मोल किसी भी सब्सटेंस का एक मोल हम निकालेंगे किसी भी सब्सटेंस का, तो क्या होगा फॉर्मूला होगा उसका, Avogadro number, Avogadro number of atom गुणा में एन, कि कितने ऑफ नंबर ऑफ पार्टिकल उसमें हैं। एन ए क्या है, ये एवोगैड्रो नंबर है। एवोगैड्रो नंबर क्या कितना है, ठीक है, वो इसमें हम वो कर देंगे। एवोगैड्रो नंबर हमारा जी छः पॉइंट जीरो टू, छः पॉइंट जीरो टू टू गुणा में दस की पावर तेईस है ना। और इसको हम एक मोल है जो इसका C twelve S twelve O eleven का नंबर ऑफ एटम का इसमें जो हो जाएगा एक मोल का, ये एवोगैड्रो नंबर हो जाएगा इसका। तो अगर हम हमारे पास कितना मोल है सुक्रोज का, वो zero point zero one mole है, अगर इसका निकाल लेंगे हम तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, इसमें मल्टीप्लाई हम डायरेक्ट यहाँ पे इतना ही कर देंगे, इतना ही दिखा देंगे, गुणा में दस की पावर तेईस जो एटम है वो आ जाएगा। अब हमारे पास अलग अलग निकालेंगे, अठारह ग्राम ऑफ एच टू ओ है, उसमें अठारह ग्राम, अठारह ग्राम कितना है एच टू ओ है, ये यहाँ पे दिया हुआ हमारा, ठीक है। अठारह ग्राम जो बीकर में है water of dissolved in eighteen gram of water in a beaker, तो अठारह ग्राम में मोल्स कितने हो जाएंगे हाइड्रोजन के, अठारह अपॉन में अठारह, तो कितने हो जाएंगे, एक हो जाएगा मोल। तो नंबर ऑफ एटम कितने हो जाएंगे इसमें, तो इसमें हम जो मल्टीप्लाई कर देंगे इसकी, तो जो हमारा आंसर आएगा वो हमारा आंसर आ जाएगा नाइन्टी फोर का six point six eight into में टेन की पावर तेईस, ये आंसर आ जाएगा हमारा, ठीक है। जोड़ देंगे इसको हम नंबर ऑफ इसके एटम्स को और उसको जो हमारा पहले वाले का आया था इनको जोड़ देंगे दोनों को। देखिए अगर नहीं समझ में आए तो इनकी पीडीएफ है सॉल्यूशन की, वो भी हम टेलीग्राम के लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे डाल देंगे, वहाँ से आप इसको इजीली फाइंड आउट करके देख के समझ सकते हैं, ठीक है, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो। तो आगे हमारा क्वेश्चन है, the amount of the solute present per unit volume और per unit mass of the solution is known as, तो उसको क्या कहा जाएगा, तो उसको कहा जाएगा जो concentration of the solution is the measure, जो है मेजर करेंगे, measure of the how much solute is present in a fixed amount of the solution है जो कंसंट्रेशन की, तो इसमें जो आएगा कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन है जो ये आ जाएगा हमारा, तो उसको क्या बोला जाएगा, कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूशन, जो कि जो विलन में विलायक में प्रति इकाई आयतन हिंदी में अगर देख सकते हैं तो ये, अब मैं तो ये कहूँगा साइंस, क्योंकि मेरे पास कमेंट आया था कि भी सर हिंदी में भी करवाएं, तो हिंदी में जो आप उनके नाम पढ़ेंगे तो वो थोड़े से अजीब से लगेंगे आपको, याद करने में थोड़ी सी परेशानी होगी, लेकिन इंग्लिश में थोड़ा सा आसान रह जाता है उनके नाम को याद करने का, तो आप आराम से इंग्लिश में आसानी से आप देख सकते हैं, ठीक है। हिंदी में आप अगर आपको समझना, साथ में दोनों लैंग्वेज आपकी दी गई हैं इसमें, तो इसका जो आंसर आ जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ ए सॉल्यूशन।
आगे है मैच करने हैं कॉलम, कॉलम एक को कॉलम दो के साथ मैच करना है। तो जो इसमें मैचिंग का ये कॉलम दे रखे हैं, तो इसमें जो ऑप्शंस थे वो गलत दे रखे थे, तो इस वजह से जो है ये क्वेश्चन है इसमें गलत है। तो क्योंकि इसमें जो इधर देख सकते हैं आप, किसी ये नहीं पता कि कनकेव का है, कन्वेक्स का है, मिरर का है, किस चीज़ का क्या किसका वो बताना हमें, तो ये गलत क्वेश्चन था इसमें जो आया हुआ था। आगे देख लेते हैं हमारा question 97, which of the following process is responsible for replacing and repairing tissue. हाँ, तो कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? तो डिवीजन, सेल डिवीजन है वो होता है। सेल डिवीजन दो तरीके से होता है आपका, एक तो माइटोसिस होता है, एक मियोसिस होता है, ठीक है। अगर यहाँ पे सेल डिवीजन नहीं होता और माइटोसिस और मियोसिस दिया होता तो आप माइटोसिस लगाते, तो सेल डिवीजन का हिस्सा है माइटोसिस और मियोसिस। माइटोसिस क्या है, ये इन्वॉल्व करता है ग्रोथ और जो रिपेयर ऑफ द बॉडी की सेल जो, और जो मियोसिस होता है वो जो है क्या करता है, cell division which result formation of the gamete, किस में हेल्प करता है, फॉर्मेशन ऑफ द गैमेट में मियोसिस। आगे हमारा question, a radar is able to detect the reflected waves. जो रडार है एक जो है इतने सेकंड में जो कितने टाइम में zero point zero two into ten की पावर माइनस तीन सेकंड में जो जो एयरप्लेन जो क्या करता है, डिटेक्ट करता है रिफ्लेक्टेड रेज को, वेव को। तो इसमें क्या है, if the velocity of the wave is three point ten की power eight metre per second, the distance of the aeroplane from the radar will be, तो डिस्टेंस कितनी होगी, तो इसमें हम निकाल लेंगे। तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट का क्या फॉर्मूला होता है, डी इज इक्वल टू कितना होगा, क्या होगा, डी इज इक्वल टू क्या होगा बताइए, वेलोसिटी इंटू में टाइम, ये डिस्प्लेसमेंट हो जाएगी हमारी। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं रेज वेव्स गई वापस आई, तो ये टू डी हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे इस कंडीशन में ये टू यहाँ पे हम इधर ले आएंगे। वेलोसिटी हमारे पास दे रखी है तीन पॉइंट दस की पावर आठ और टाइम दे रखा हमारे पास zero point zero two into में टेन की पावर माइनस तीन सेकंड, जिसको हम लिख सकते हैं, इसको क्या लिख सकते हैं हम, दो पॉइंट दो गुणा में दस की पावर माइनस फाइव लिख सकते हैं। और वेलोसिटी हमारी कितनी है, तीन पॉइंट तीन गुणा में दस की पावर आठ अपॉन में टू हो जाएगा हमारा। तो इसको हम निकालेंगे, जब इसको काट देंगे ना आप, तो ये तीन गुणा में दस की पावर तीन हो जाएगा, तीन गुणा में दस की पावर तीन यानी कि जो है कितना आ जाएगा, तीन किलोमीटर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका तीसरा है। आगे हमारा, when vapour pressure of a liquid is equal to atmospheric pressure what happen to the liquid. तो जो आ, क्या होगा, तो जो लिक्विड है वो क्या करेगा, बॉयल करेगा। क्या करेगा, लिक्विड है जो, वेपर प्रेशर क्या होता है, vapour pressure is the gas pressure emitted by a liquid. Liquid के द्वारा जो गैस प्रेशर है एमिटेड किया जाता है वो वेपर प्रेशर होता है। तो बॉयल कर जाएगा द्रव उबलता उस कंडीशन में, ये जो आपका ऊपर क्वेश्चन था।
इनमें से which is the following statement is correct, तो इनमें से जो स्टेटमेंट है कौन सी करेक्ट है तो वो बतानी है हमारे। तो इनमें से देखिए बाकी तो सारी की सारी ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो जो सही है इसमें the density of the ice is less than that of the water, तो डेंसिटी है आइस की वो less than that of the water होती है, तो ये देख सकते हैं हम, इसीलिए बर्फ़ है तैरती भी है। जो साइज़ आप देखेंगे उसमें जब आपने मान लीजिए बर्फ़ जमा दी है उसमें डाली किसी बीकर में, तो उसका साइज़ है थोड़ा बड़ा मिलेगा आपको आइस का पानी की अपेक्षा। द आगे question, what is the incorrect about the circulatory system of Aves. Aves का जो सर्कुलेटरी सिस्टम है इनमें से जो है इनकरेक्ट है 101 का। तो देखिए हार्ट है जो वो फोर चैम्बर्ड इसका साइनस वेनस है और ट्रंकस है जो एट्रियोसियस सक आर लेकिंग इसमें है नहीं है, आरबीसी है आर जो न्यूक्लिएटेड है, तो ये सारे ठीक हैं, लेकिन जो गलत है well developed renal portal system नहीं है इसमें, ठीक है। तो ये जो इनकरेक्ट है 101 का जो आंसर है हमारा दो हो जाएगा। आगे हमारा question, where is the lower end of the lightning conductor fixed in a building. जो लाइटनिंग कंडक्टर होता है, तड़ित चालक होता है जो उसको जो बिल्डिंग में लगाया जाता है, तो उसमें देखिए जो लोअर है होता है लो ब्रीड डिप करा जाता है इनसाइड द ग्राउंड होता है, लेकिन जो अपर एंड होता है वो की kept out in the air है और खुला छोड़ा जाता है उसको, ठीक है। जो ये ही पूछा कि जो कंडक्टर है लोअर एंड है वो जो ग्राउंड में इनसाइड द ग्राउंड है उसमें रखा जाएगा। Bipolar neurons are found in, bipolar neurons हैं वो कहाँ पे पाई जाती हैं बाईपोलर न्यूरॉन्स, तो रेटिना है जो रेटिना में पाई जाती हैं। The mineral element present in a chlorophyll molecule is, जो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल होगा इसमें कौन सा होगा, वो होगा 104 का, वो होगा हमारा मैग्नीशियम। कौन सा होगा, मैग्नीशियम होगा। ये बेसिक क्वेश्चंस हैं जो आपके HSSC वगैरह के उसमें जनरल साइंस के क्वेश्चन आते हैं वो है। Biuret test is used to test the presence of, तो बायोरो टेस्ट है प्रोटीन के टेस्ट के लिए जो पेप्टाइड बॉन्ड है उसके लिए होता है। स्टार्च के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है बताइए आप कमेंट बॉक्स में बताइए आप स्टार्च के लिए कौन सा टेस्ट है किया जाता है, ताकि हमें भी पता चले कि आप हमारी कंप्लीट वीडियो है वो देख रहे हैं। बताइए आपके लिए क्वेश्चन है स्टार्च के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है। If a focal length of the magnifying glass is 2.5 centimetre it can magnify an object. तो ऑब्जेक्ट को कितना मैग्नीफाई करेगी, तो मैग्नीफाइंग पावर कितनी क्या होगा, तो मैग्नीफाइंग पावर है जो least distance of the distinct vision होगा, जो कि ह्यूमन है, हम यहाँ पे ह्यूमन उसकी देखेंगे तो ह्यूमन की कितनी है 25 है, 25 सेंटीमीटर मिनिमम जो है, और उसके बटे में जो हमारे मैग्नीफाइंग लेंथ ये दे रखा है इन्होंने एफ, सॉरी एफ है जो फोकल लेंथ दे रखी है वो कितनी दे रखी है 2.5 दे रखी है। तो मैग्नीफाइंग पावर कितनी है, प्लस में एक और करेंगे इसमें तो मैग्नीफाइंग पावर कितनी आ जाएगी, 11 आ जाएगी यहाँ पे ऑप्शन नंबर 3 में है जो।
काउ इट्स जो बोथ है, जो cow eat grass and both have cell, cow and grass. Read the following statement regarding जो सेल है, सेल के रिगार्ड में किस चीज़ के जो स्टेटमेंट है वो हमें इसमें बतानी है कि कौन सी करेक्ट है, इनमें से कौन सी करेक्ट है। 107 का बताइए जल्दी। तो इसमें जो करेक्ट है हमारी जो ग्रास सेल है वो सेल वॉल रखती है और वैक्यूल भी होता है, और जो काउ सेल है उसके पास सेल मेम्ब्रेन और माइटोकॉन्ड्रिया होता है। तो बाकी ये जो हैं ये गलत हैं, उल्टा दे रखी है, क्लोरोप्लास्ट देख सेंट्रोसोम वगैरह ये दे रखे हैं, तो ये इसका आंसर जो आ जाएगा करेक्ट है सी एंड ई आ जाएगा। 107 का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका क्या आ जाएगा, तीसरा। Consider the following statement and which select the correct answer. तो एसरेशन दिया गया, अभिकथन दिया गया है और कारण दिया गया। पेरेन्काइमा इज द जो most abundant tissue in the plant body, सही है। Parenchyma in the simplest plant tissue, जो पेरेन्काइमा सिंपल परमानेंट टिश्यू है, ये भी सही है। दोनों की दोनों चीज़ें सही हैं जो इस क्वेश्चन में 108 में, लेकिन जो है रीज़न है, जो एक्सप्लेनेशन है वो सही नहीं है। जो है रीज़न है, जो एक्सप्लेनेशन है जो दे रखी है इसने एक्सप्लेनेशन इसके रिगार्डिंग वो सही नहीं है। बाकी दोनों तो ऊपर ठीक है लेकिन एक्सप्लेनेशन सही नहीं है उसके regarding. A ball of radius R is made to oscillate in a bowl of radius R, the time period of the its oscillation be. तो जो इसका ऑसिलेशन कितना आए, क्या आएगा, इसके लिए हमने देखिए जो इसका आंसर आ जाएगा, इसका हम एक जो इनका जो आप देखेंगे एक क्वेश्चन और आएगा, इसका हम एक्सप्लेनेशन है जो हमने सॉल्व कर रखा है वो आपका टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम का, उस पर इसका सॉल्यूशन है, फोटो के रूप में वो डाल देंगे, ठीक है। दूसरा एक क्वेश्चन और आएगा जो कि थोड़ा सा डिफिकल्ट है, यहाँ पे समझाना जो आसान थोड़ा सा मुश्किल है, तो आपको उसका सॉल्यूशन है टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। क्योंकि काफ़ी बार देखने पे कमेंट भी आया कि भी सर जो आप है जो इसका सॉल्यूशन है पीडीएफ उसमें प्रोवाइड करा दे फोटो में, तो वहाँ से हम देख लेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे हम इसका जो है प्रोवाइड करवा देंगे आपको। आगे हमारा क्वेश्चन 110 का, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस ऑकर्स इन, तो कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस है किसमें होता है? देखिए मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, ये प्रोसेस होता है जिसमें जो है by which an organism develop from the larva to adult stage during this, इसमें जो चेंजेस आएंगे वो फिजिकल अपीयरेंस में जो आएंगे, तो इसी जो लार्वा वगैरह का है अडल्ट स्टेज का, तो ये किसमें मॉस्किटो वगैरह में है, 110 का जो वो रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर 4।
Which term is used for celestial bodies that revolve around the sun in the highly elliptical orbit? तो जो परिक्रमा करती हैं इनमें जो कहे कौन से होते हैं वो, वो होते हैं कोमेट। क्या होते हैं? धूमकेतु होता है जो धूम कोमेट, ऑप्शन नंबर एक हमारा। जो lungs develop from the lungs है जो कहाँ से डेवलप हुए हैं, तो लंग्स है जो एंडोड्रम में से, एंडोड्रम से जो है डेवलप हुए हैं। 112 का क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन एंडोड्रम। आगे हमारा क्वेश्चन, इसका कह रहे हैं हम, ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है, इसका भी हमने जो सोल्यूशन करके है टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे डाल दिया, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। इसका भी question, atomicity of the phosphorus is, तो एटोमिसिटी कितनी होगी फॉस्फोरस की, तो वो चार आएगी। एटोमिसिटी ऑक्सीजन की कितनी है, दो है, ओजोन की कितनी, तीन है। अगर हम किसी की एटोमिसिटी निकालनी हो हमें तो कैसे निकालेंगे, जो रेशियो होगा मोलिकुलर मास का, मोलिकुलर मास अपॉन में टोटल नंबर ऑफ एटम है जो वो आ जाएंगे। तो इसमें फॉस्फोरस की बात करें तो एक सौ तीस, एक सौ बीस हो जाएगा मोलर मास, और जो तीस इसका जो एटॉमिक है टोटल नंबर ऑफ एटम है तीस, चार से आपका हो जाएगा, कट जाएगा, तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी आ जाएगी, चार आ जाएगी। Which of the following is not an example of modified underground stem, तो इसमें से कौन सा एग्जाम्पल नहीं है मॉडिफाइड अंडरग्राउंड स्टेम का, तो जो हमारा ऑप्शन नंबर चार है ग्राउंड नट है, ये नहीं है मॉडिफाइड स्टेम का, ठीक है। बाकी पोटैटो है, जिंजर है, टर्मरिक है, ये सारे के सारे हैं। आगे हमारा एक सौ सोलह का, how many valence electron are not shared in the following molecule, तो इसमें जो वैलेंस जो हमारा रहेगा पी सी एल थ्री की वैलेंसी है जो जो पी सी एल थ्री के जो पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं पी के, और सात जो सी एल के हैं, ठीक है, ईच के, जो इसके साथ हो जाएंगे पी के कितने हमारे यहाँ पे पाँच हैं, ठीक है। तो जो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे हमारे, टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन है छब्बीस हो जाएंगे, तीन सात तो क्लोरीन के हो जाएंगे, इक्कीस तो क्लोरीन के हो जाएंगे, पाँच जो फास्फोरस के हैं वो हो जाएंगे, तो छब्बीस हो जाएंगे टोटल। लेकिन यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि भी shared in the following molecule, not shared, not shared है, तो जो तीन बॉन्ड बने हैं यानी कि छः एटम में तीन बॉन्ड बने हैं तो छः इलेक्ट्रॉन है वो कंज्यूम हुए हैं, बाकी बच गए कितने, छः में, अब छब्बीस में से छः गए, बीस बच गए, तो बीस इसका आंसर आ जाएगा। Select the pair of the fibre obtained from the stem of the of a plant, तो ये कौन सा है, ये फ्लैक्स और जूट है, एक सौ सत्रह का फ्लैक्स और जूट है, ऑप्शन नंबर जो हमारा है दो आंसर इसका आ जाएगा, फ्लैक्स और jute. What happen when an oxygen atom become an oxygen ion, तो क्या होगा, तो क्या होगा एक सौ अठारह का बताइए।
करेक्ट बताना है मैं इनमें से 118 करेक्ट आंसर कौन सा है, तो करेक्ट है इसका its atomic number remain same, जो एटॉमिक नंबर है इसका सेम रहेगा, बाकी ये डिक्रीज नहीं होगा, ये न्यूक्लियर नंबर इंक्रीज नहीं होगा, मास नंबर इंक्रीज होगा, बाकी सारे गलत हैं, जो सही है ऑप्शन नंबर 3 है। आगे हमारा a rainbow has a circular shape because of, rainbow है उसकी सर्कुलर शेप है, क्यों है, किस वजह से है रेगुलर इसकी जो शेप है रेनबो की, तो किसकी वजह से, 119 का। तो ये है जो रेन ड्रॉप आर स्फेरिकल, जो रेन ड्रॉप होती हैं वो कैसी होती हैं, और जो सर्कुलर है जो रेन ड्रॉप है वो बेंड कर जाती है लाइट की, तो जो लाइट होती है exit the rain drop at the angle fort, जो एंगल होगा 40 से 42 डिग्री का, जो अवे फ्रॉम द एंगल जो एंट्री करेंगे, जो एंगल आएगा, तो उसकी वजह से जो रेन ड्रॉप है वो स्फेरिकल होती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है सर्कुलर शेप में है जो शो करता है हमारा। तो इसमें हम जो है पहले 30 क्वेश्चन देखेंगे इस वीडियो में, आगे के क्वेश्चन 30 हैं जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम डालेंगे, ठीक है। तो आप बने रहिए हमारे साथ। लास्ट क्वेश्चन है इसका, जो इसमें ए और बी हमें बताना है कि ए और बी यहाँ पे क्या आएगा। तो इसमें जो C S three C S two O H इसका ऑक्सीडेशन होगा जब, तो यहाँ पे जो हमारा आएगा पहला product C S three C H O आएगा, और यहाँ पे एल्कलाइन में जो है ये हमारा C S three C W H आएगा। तो ये था 120 के जो 30 क्वेश्चन थे पहले, जो पहले और नेक्स्ट के 30 क्वेश्चन वो नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, उनका पीडीएफ टेलीग्राम का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे मिल जाएगा आपको। अगर आपकी कोई क्यूरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।